Hello guys, Cochin shipyard limited, government of India, ठीक है, miniratna कंपनी है। उसमें permanent executive trainee की mechanical वालों के लिए वैकेंसी निकली है, ठीक है। thirty seven post हैं, ठीक है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, degree in mechanical engineering with minimum of sixty five percent marks from a recognised university, ठीक है। एज लिमिट की बात करें तो age limit twenty seven years as on twenty seven October twenty twenty one, मतलब अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे के बाद का अगर आपका जन्म है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ओ बी सी वालों के लिए इसमें तीन साल का रिलैक्सेशन है और एस सी एस टी वालों के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है, ठीक है। मेथड ऑफ सिलेक्शन कैसा होगा, दो फेस होंगे। फेस वन क्या होगा, objective on type online test होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, सिक्सटी मार्क्स का होगा, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे जिसमें फाइव मार्क्स जनरल अवेयरनेस के होंगे, फाइव मार्क्स इंग्लिश लैंग्वेज के होंगे, फाइव मार्क्स न्यूमेरिकल एबिलिटी और फाइव मार्क्स रीजनिंग एबिलिटी। और बाकी जो फोर्टी मार्क्स हैं वो आपके सब्जेक्ट बेस्ड, मतलब जो mechanical इंजीनियरिंग के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उसमें से क्वेश्चंस आएंगे। और प्रत्येक क्वेश्चन जो भी होगा वो वन मार्क का होगा और देर और कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। और फेज़ टू, जब आप फेज़ वन क्लियर कर लेंगे तो आपका फिर फेज़ टू होगा, जिसमें ग्रुप डिस्कशन के टेन मार्क्स, राइटिंग स्किल्स के टेन मार्क्स और पर्सनल इंटरव्यू के ट्वेंटी मार्क्स। टोटल मिला के फेज़ वन और फेज़ टू को हंड्रेड मार्क्स का आपका पूरा प्रोसेस होगा। फेज़ वन जो ऑनलाइन टेस्ट होगा वो kerala के डिफरेंट सेंटर्स पर होगा, ठीक है। और जो phase one objective type online test होगा वो आपको कंप्लीट करने के बाद जो फेज़ टू होगा वो आपका कोची shipyard लिमिटेड कोची, ठीक है, जो kerala में है, वहाँ पर होगा फेज़ टू। और इसकी जो टेंटेटिव डेट है ऑब्जेक्टिव टाइप ऑनलाइन टेस्ट की, मतलब फेज़ वन की, वो third week of November twenty twenty one है, मतलब नवंबर के तीसरे सप्ताह में आपका पेपर होने के ऑब्जेक्टिव टाइप फेज़ वन होने का आसार है, ठीक है। फेज़ वन क्लियर करने के बाद जो मार्क्स आपके आएंगे उसके आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार होगी, ठीक है। और उस मेरिट लिस्ट के आधार पर phase two group discussion, writing skills और पर्सनल इंटरव्यू होंगे, जिसमें वन बाई सिक्स का रेशियो होगा, मतलब कि एक सीट के लिए छः बंदों को बुलाया जाएगा और उसके बाद ग्रुप डिस्कशन, राइटिंग स्किल्स और पर्सनल इंटरव्यू होंगे, ठीक है।
क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी कि ये डिग्री होनी चाहिए Mechanical में और sixty five percent marks minimum होने चाहिए, पर इसमें फाइनल ईयर के भी बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। All India वैकेंसी है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। भारत रत्न, भारत सरकार की miniratna कंपनी है इसमें, और फाइनल ईयर के बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। पर आपको जब फॉर्म फिलअप करोगे तो जो आपके प्रीवियस सेमेस्टर के जितने भी मार्क्स हैं उनका एग्रीगेट आपको लिखना पड़ेगा। और जब आप शॉर्ट लिस्ट होते हो और फिर जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते हो फेज़ टू में, फेज़ टू के टाइम पे, तो आपको जो आपकी डिग्री है वो आपके हाथ में होनी चाहिए। मतलब दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, यहाँ पर लिखा हुआ है at the time of certificate verification, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में आपका सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन का होगा, तो उस टाइम पे आपको डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। कि और आपने कि एग्ज़ाम पास कर लिया है और जो आप मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, मतलब कि डिग्री जो क्वालिफि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है क्या है कि जो BTech की डिग्री है उसमें sixty five percent minimum marks होने चाहिए, वो आपको दो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक उनको प्रूव करना होगा कि आपके पास सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स हैं BTech की डिग्री कंप्लीट होने के बाद, ठीक है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे जब आप अप्लाई करोगे? आपका अगर आपका प्रूफ ऑफ एज अप्लाई करना होगा कि आपकी एज की प्रूफ, क्वालिफिकेशन की डिग्रियां जितनी भी हैं, कास्ट सर्टिफिकेट, आपका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट और पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ आपको अप्लाई करना पड़ेगा और सिग्नेचर आपको अपलोड करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर ये आपने अपने आ, कल आ, ये आप चीज़ें देख लीजिए। एप्लीकेशन फ़ी इसकी सेवन फिफ्टी रुपीज़ है, नॉन रिफंडेबल है, ठीक है। किसी भी पेमेंट ऑप्शन से कर सकते हैं, debit card, credit card, internet banking, wallet, U P I, ठीक है। और ये आपको छः अक्टूबर से लेके सत्ताईस अक्टूबर तक आपको पेमेंट कर देनी है और कोई दूसरा मेथड नहीं है पेमेंट करने का इसके अलावा, ठीक है। No application fee for candidate belonging to schedule caste और शेड्यूल ट्राइब और पी डब्ल्यू बी डी के लिए, ठीक है। दे आ, ये इनको एप्लीकेशन फ़ी जमा करने की जरूरत नहीं है एस सी एस टी और P W D B D वालों को, ठीक है। छः अक्टूबर इसकी स्टार्टिंग डेट हो गई है, फॉर्म्स फिलअप करने की स्टार्टिंग डेट है और सत्ताईस अक्टूबर तक आप इसको फिल कर सकते हो, तो उससे आप पहले पहले आप ये डायरेक्ट सारी चीज़ें कर लीजिए, ठीक है। एप्लीकेश एप्लीकेंट्स मतलब आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रिंट आउट, सर्टिफिकेट्स जितने भी आपके हैं, application fee in the form of D D, challan, cheque भेजने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। Applicant need not send the online application print out, certificate, application fee in the form of D D, challan, cheque by post to C S L. कोई ट्रैवलिंग अलाउंस आपको नहीं मिलेगा जब आप फेज़ वन का एग्जाम देने जाओगे kerala में, ठीक है। कोई आपको ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा।
फेज़ वन के टाइम पे, एग्जाम के टाइम पे जब आप, ठीक है, तो और जो ये एस सी एस टी और पी डब्ल्यू बी डी वालों को जो ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा, ये भी आपकी जब फेज़ वन का एग्जाम क्लियर होने के बाद जब सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन करने के लिए जाएंगे तब एस सी एस तब केवल एस सी एस टी और पी डब्ल्यू बी डी वालों को ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा। फेज़ वन का एग्जाम देने के टाइम पे आपको कोई ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो आप अपने खर्चे पर kerala जाओगे। और आप जब भी ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म भरिए तो बहुत ध्यान से भरिए, क्योंकि एक बार आपने अगर भर दिया तो आपने डाटा उसमें प्रोवाइड कर दिया, वो दोबारा आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसलिए आप बहुत ध्यान से उसको फॉर्म भरिए और आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है अगर आपने गलत डाटा भर दिया, ठीक है। और जब आपने पूरा अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दिया, आपने पेमेंट कर दी, ठीक है, तो उस ऑनलाइन जो एप्लीकेशन है उसका प्रिंट आउट निकाल के रखिए, क्योंकि उसमें से एक यूनिक एप्लीकेशन नंबर आपको मिलेगा जो आपको फ्यूचर में यूज हो सकता है। तो आप प्रिंट आउट कर जो प्रिंट आउट निकाल के सॉफ्ट कॉपी अपने कंप्यूटर में रख सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, छः अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है online fill application, online application छः अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट इसका सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है। तो प्लीज़ सत्ताईस अक्टूबर से पहले पहले सारे काम कर लीजिए। सत्ताईस अक्टूबर के दिन ही आप करेंगे तो आपको बहुत दिक्कत आएगी, तो इसलिए सत्ताईस अक्टूबर से अभी आज अभी से आप अब अगर आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो अभी आप फिल करिए, ठीक है। और आगे की अपडेट्स के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं आपको नए नए जितने भी एग्जाम्स के अपडेट्स आएंगे मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है। धन्यवाद।